दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा facebook में अगर आपके दोस्त की स्टोरी आपको दिखाई नहीं दे रही है यहाँ पर, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करते हैं। पहले आपके दोस्त की स्टोरी आपको यहाँ पर दिखाई देती थी, लेकिन अब दिखाई नहीं दे रही है, तो कैसे यहाँ पर अपने दोस्त की स्टोरी को लाएंगे, कैसे आप अपने फ्रेंड की स्टोरी को देखेंगे, ये सारी डिटेल्स आपको इस video में मिल जाएगी। कई सारे लोगों को facebook में ये प्रॉब्लम आ रही है, अपने दोस्तों की स्टोरी उन्हें दिखाई नहीं दे रही है। तो अगर आपको भी दिखाई नहीं दे रही है तो आपको क्या करना है, facebook पर एक सेकंड के लिए दबाना है। इस तरह से यहां पर आपको कुछ सेटिंग्स दिखाई देगी। यहां पर आपको ऐप इन्फो पर क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फोर्स स्टॉप, ऊपर में या नीचे में मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और ओके पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज यूजेस या स्टोरेज एंड कैच, ये वाली सेटिंग आपको मिलेगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आप देखेंगे क्लियर कैच, आपको ये सेटिंग ऊपर में या नीचे में मिलेगी। क्लियर कैच पर आपको क्लिक करके कैच फाइल को डिलीट कर देना है। क्लियर स्टोरेज या क्लियर डेटा नहीं करना है, सिर्फ क्लियर कैच करना है। इसके बाद आपको facebook ऐप को बंद करना है, प्ले स्टोर में आना है, यहां पर आपको सर्च करना है facebook और आपको देखना है facebook ऐप में कोई अपडेट तो नहीं आया है। अगर कोई अपडेट आया होगा तो आपको facebook को अपडेट कर लेना है। इसके बाद आपको facebook ऐप को ओपन करना है। इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके दोस्त की स्टोरी आपको यहां पर दिखना शुरू हो जाएगी। लेकिन ये सारी सेटिंग करने के बाद भी आपके दोस्त की स्टोरी आपको दिखाई नहीं दे रही है तो दोस्तों जाने अनजाने में गलती से आपने उसकी स्टोरी को म्यूट कर दिया होगा, इसलिए उसकी स्टोरी आपको यहां पर दिखाई नहीं दे रही है। क्या हुआ होगा यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं। जैसे कि यहां पर एक स्टोरी है पूजा शर्मा, इसकी स्टोरी पर मैं लॉन्ग प्रेस करता हूं और यहां पर म्यूट कर देता हूं स्टोरी को, तो स्टोरी यहां से हाइड हो जाएगी। अब जब भी पूजा स्टोरी लगाएगी तो मुझे उसकी स्टोरी दिखाई नहीं देगी। तो इस तरह से गलती से आपसे सेटिंग हो गई होगी तो आपको क्या करना है, अपने दोस्त की स्टोरी को अनम्यूट करना है। कैसे करेंगे, आपको यहां पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको नीचे में यहां पर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहां पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहां पर आपको ऑडियंस एंड विजिबिलिटी वाले सेक्शन में आपको यहां पर स्टोरीज की सेटिंग मिलेगी, आपको इसे ओपन करना है। इसके बाद यहां पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, नीचे में आप देखेंगे स्टोरीज you mute, आपको ये सेटिंग मिल जाएगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर व्यू पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो जितनी भी स्टोरी आपने म्यूट की है वो सारी स्टोरी यहां पर आपको दिखाई देगी। तो आपको क्या करना है, यहां पर जिसकी भी स्टोरी आपको दिखाई नहीं दे रही है उसकी स्टोरी के सामने अनम्यूट पर क्लिक करना है, तो उसकी स्टोरी दोस्तों आपको दिखना शुरू हो जाएगी। यहां से हम बैक आते हैं। बैक आने के बाद अब पूजा की स्टोरी मुझे दिखना शुरू हो जाएगी। यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं। पेज को रिफ्रेश करते हैं तो यहां पर आप देखेंगे स्टोरी यहां पर आ गई है। अब स्टोरी आप इस तरह से अपने दोस्त की स्टोरी को देख पाएंगे। ठीक है, अगर आपने स्टोरी को म्यूट भी नहीं किया था फिर भी आपको स्टोरी नहीं दिखाई दे रही है तो इसका मतलब यह है कि आपके दोस्त ने आपसे अपनी स्टोरी को छुपा लिया है, हाइड कर लिया है। जी हां दोस्तों, जो सेटिंग हमने अभी यहां पर की है, सेटिंग्स में अगर आप आएंगे यहां पर और स्टोरी सेटिंग्स में आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों स्टोरी की प्राइवेसी सेटिंग होती है, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर तो यहाँ से दोस्तों आप स्टोरी की सेटिंग को चेंज कर सकते हैं कि आपकी स्टोरी किसको दिखना चाहिए और किसको नहीं दिखना चाहिए। तो आपके दोस्त ने आपसे स्टोरी को छुपा लिया है, इसलिए आपकी, आपको उसकी स्टोरी दिखाई नहीं दे रही है। तो आपको अपने दोस्त से पूछ लेना है, भाई तूने मुझसे स्टोरी हाइड तो नहीं कर ली है, अब जाने अनजाने में गलती से सेटिंग हुई होगी या उसने खुद की होगी। अगर आप उसका मोबाइल ले सकते हैं तो आपको फेसबुक में यहां पर आना है और आपको इसे यहां पर क्या करना है, पब्लिक पर सेट कर देना है। अगर आप उसके फ्रेंड है तो आप फ्रेंड पर भी सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसकी स्टोरी फिर आपको दिखना शुरू हो जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद मैं आपको बता देता हूं यहां पर एक दूसरा तरीका भी स्टोरी देखने का। अगर मान लीजिए आपके दोस्त की स्टोरी आपको यहां पर नहीं दिखाई दे रही है तो उसका नाम आपको यहां पर सर्च करना है। यहां पर आना है, आपको सर्च बार में सर्च करना है। जैसे कि मैंने सर्च किया, अगर उसने स्टोरी लगाया है तो आपको उसकी डीपी पर क्लिक करना है, तो आपको इस तरह से सेटिंग दिखाई देगी। आपको नीचे व्यू स्टोरी पर क्लिक करना है, सीधा उसकी स्टोरी ओपन हो जाएगी। अगर आपको यहां पर स्टोरी नहीं दिख रही है, यहां पर स्टोरी नहीं दिखाई दे रही, तो बस आपको उसका नाम सर्च कर लेना है। नाम सर्च करना है, डीपी पर क्लिक करना है। अगर उसने स्टोरी लगाया है तो आपको व्यू स्टोरी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे, सीधा उसकी स्टोरी ओपन हो जाएगी। तो ये दोस्तों तीन चार सेटिंग थी जिसकी मदद से आप अपने दोस्त की स्टोरी को देख सकते हैं अगर उसकी स्टोरी आपको यहां पर दिखाई नहीं दे रही है। लेकिन एक बात का आपको ध्यान रखना है, उसने अगर अपनी स्टोरी आपसे हाइड कर ली है तो फिर आप उसकी स्टोरी नहीं देख पाएंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।